चलिए बेटा बताएंगे मचली में पानी में रहने के लिए अनुकूलन कैसे होता है अच्छा दो बच्चों के आतों पर हैं चल तुम बदाओ बेटा सार मचली का मूँ परबड़े पंक पूच चलिए और तुम बदाओ अब नहीं मूँ पंक और पूच इसके लावा और कुछ नहीं है यह तो दोनों ने बता दी बैठ जाओ सिडाउन आप आप नेया क्या बता रहे हो पूच यह तो चीजे बता दी इसके अलावा जो है बता वह नहीं चलिए बैठ जाओ बहुत अच्छे क्लैपिंग गुरूइन बच्चों के लिए देखो एक चीज हम और बताते है धारा रेकित शरीर धारा रेकित शरीर होता है इसका और धारा रेकित शरीर कैसा होता है कि आगे से पहत पतला होता है जो पानी को चीर सके और पुँच भी इसी तरह से पतली होती है जो पानी को आराम से पानी के बहाव brackets और दूसरा होता है बीच में से मोटा शरीर है ना मुझा पतला होगा पूंच पतले होगी और बीच में से शरीर मोटा होगा तो इसे एद्रार्रेकित शरीर ठीक है इसमें आपके पंक भी आते मुँट भी आते पूंच भी आते आपने बहुत अच्छा बताया चलिए ठीक